Hello friends, welcome back उनके एक्टर भक्त। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हो गए। तो अपन जो नया नया CRT TV का रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं या करते हैं, उनके साथ कभी ना कभी ये फॉल्ट ज़रूर बनेगा। कौन सा फॉल्ट? कि इसके जितने भी आउटपुट में वोल्टेज निकलते हैं, वन टेन वोल्ट, सोलह वोल्ट, बारह वोल्ट और चौबीस वोल्ट, वो पूरे ख़त्म हो गए या पूरे ड्रॉप हो गए, मतलब बहुत कम आ रहे हैं। तो फिर इस कंडीशन में बहुत से लोग क्या करते हैं कि इस ई एच टी को चेंज करके देखते हैं। क्योंकि फ्रेंड मैंने कुछ दिन पहले वीडियो आया था जिसमें बताया था कि ई एच टी ख़राब है कि नहीं कैसे पता चाहिए। तो मैंने उसमें बताया था कि अगर आपके voltage drop हो रहे हैं तो आप ई एच टी को एक बार निकाल के चेक कीजिए। अगर ई एच टी निकालने के बाद आपका वोल्टेज ठीक हो जा रहा है तो आपका ई एच टी ही ख़राब है। तो एक भाई ने कमेंट किया था कि मैंने ई एच टी को चेंज कर लिया फिर भी वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा है। तो उनके लिए फ्रेंड फ्रेंड आपको ऐसी ई एच टी को एक बार निकाल के वोल्टेज को चेक करना है। अगर उसके बाद भी वोल्टेज फ्लक्चुएट करना है तो दो और चीज़ होती है जिसके शॉर्ट होने की वजह से आपका वोल्टेज डाउन हो जाता है। तो कौन दो चीज़ होती है और आपको उसको कैसे repair करना चाहिए, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। तो आज की इस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और कल रखा है तो थैंक यू सो मच। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको वोल्टेज को चेक करना है कि आपके आउटपुट में कितनी वोल्ट आ रही है या वोल्ट आ रही ही नहीं है। तो उसके लिए फ्रेंड आपको इसको सबसे पहले मेन लाइन में कनेक्ट करना होगा। और फ्रेंड कभी भी आप मेन लाइन में काम करते हैं तो इसमें ध्यान से कीजिए कीजिए, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा वोल्टेज होती है जिससे आपको करंट लगे डर होता है। इसलिए मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ आपको कितने वोल्ट चेक करना चाहिए। सबसे पहले आपको अपने मल्टीमीटर को हज़ार वोल्ट डीसी में लगाना है। उसके बाद फ्रेंड आपके CRT TV में लाइन को ऑन करना है। फ्रेंड एक किट खराब है इसलिए मैं आपको चेक करके नहीं दिखा पाऊँगा, पर मैं आपको गाइड जरूर करूँगा। तो आपको जो ब्लैक प्रोब है इसको आपको कहीं भी ग्राउंड करना है। जो ये आपको पूरा एल्युमिनियम सीट दिख रहा है ये पूरा आपका ग्राउंड होता है। तो सबसे पहले आपको कहीं भी एक ग्राउंड कर देना है। देखिए मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ करता हूँ, देखिए एक मिनट, यहाँ मैंने कर दिया। उसके बाद फ्रेंड पॉजिटिव वाला जो आपका प्रोब होता है उसको यहाँ चार आपको डायोड दिखेगा, एक बड़ा एक तीन छोटा डायोड। तो आपको बड़ा जो होता है उस पर वन टेन वोल्ट आती है। उसके आपको वन टेन वोल्टेज को चेक करना है मल्टीमीटर में। उसके बाद सोलह वोल्ट, बारह वोल्ट और छब्बीस चौबीस वोल्ट, ये सभी वोल्ट को चेक करना है। अगर फ्रेंड आपका वन टेन वोल्ट बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करती है, वन टेन वोल्ट, बाकी चौबीस, बारह और जो है सोलह वोल्ट है वो बिल्कुल कांस्टेंट है, मतलब एक सन है, तो आप समझ जाइए कि आपकी ई एच टी ख़राब है। तो आप एक बार ई एच टी के यहाँ जो रेजिस्टेंस होता है, ई एच टी को जो सप्लाई होता है, इसको एक बार ओपन करके मतलब काट के या सोल्डिंग हटा के निकाल लीजिए। उसके बाद फ्रेंड आपको वन टेन वोल्ट को चेक करना है। और ई एच टी का जो लाइन काटने के बाद आपका वन टेन वोल्ट बिल्कुल एकदम ठीक है, मतलब एक सन है, या वन टेन के ऊपर भी आता है तो फ्रेंड ठीक होता है। और बिना लोड के ई एच टी के ऑलमोस्ट कहीं कहीं डेढ़ सौ भी आ जाता है। तो वन टेन एक सन वोल्टेज आ रहा है ई एच टी का लाइन काटने के बाद, तो आपका जो E H T hundred one percent ख़राब है।
आप ई को चेंज कर लीजिए। और उसके बाद फ्रेंड क्या होता है कि आप कभी कभी आपके चारों वोल्ट डाउन आते हैं, जो आपके चौबीस वोल्ट होता है, बारह वोल्ट होता है, छब्बीस सोलह वोल्ट होता है और एक सौ दस वोल्ट होता है, ये सभी डाउन आता है। तो फ्रेंड उस कंडीशन में आपका दो चीज़ शॉर्ट हो सकता है। पहला क्या, पहला आप यहाँ पर देखिएगा तो एक हॉरिजॉन्टल का transistor लगा तो मैं निकाल रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट। देखिए ये आपका हॉरिजॉन्टल का transistor होता है, मैंने इसका कल चेकिंग का वीडियो भी डाला है, आप चाहे तो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन लिंक है। यहाँ ये हॉरिजॉन्टल का transistor लगा होता है, इसको आपको चेक करना है। क्या होता है फ्रेंड, एक कभी कभी शॉर्ट होने के बाद आपका सभी वोल्ट को डाउन कर देता है और ये भी ठीक है, तो आपको थर्ड चीज़ को चेक करना है। थर्ड चीज़ यहाँ लगा होता है, जिसको बहुत से लोग योक कॉइल भी कहते हैं, इसका नाम ही योक कॉइल होता है। तो क्या होता है फ्रेंड, जो योक कॉइल होता है ये शॉर्ट हो जाने के वजह से आपका वोल्ट डाउन कर देता है। अगर आपकी ई एच टी और जो हॉरिजॉन्टल का transistor ये दोनों ठीक है तो आप उसके बाद हंड्रेड वन परसेंट समझिए, और आपका voltage डाउन हुआ है तो आपका ये जो ये योक कॉइल है ये ख़राब हो चुका है। इसकी टेस्टिंग की वीडियो जल्दी आ जाएगी हमारे चैनल पे। तो भाई यही तीन चीज़ में तो कोई एक चीज़ खराब होता है जिसके वजह से आपका वोल्टेज बहुत ज़्यादा डाउन आता है या अप डाउन करता है। तो अगर आप इन तीन चीज़ों को चेक कर लेते हैं तो आपका जो CRT TV का वोल्टेज डाउन का problem है हंड्रेड वन परसेंट ठीक हो जाएगा। तो आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा और योक कॉइल की चेकिंग भी जल्दी आ जाएगी। तो वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर करना है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।